नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Tej Civil Contractor में। और दोस्तों आज हम बात करेंगे W C L कोल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड जो कंपनी है उसके Tender के बारे में, उसके Tender कैसे देखते हैं। तो दोस्तों मैं स्टार्ट कर रहा हूं और मैं आपको कंप्यूटर पर सारी चीज़ दिखाने वाला हूं, किस तरीके से उसका प्रोसेस देखते हैं, कैसे Tender देखते हैं, उसके बारे में क्या होता है, सारी चीज़ें दिखाने वाला हूं। तो मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ, आप भी इसी तरीके से सर्च कर सकते हैं। W C L tender T N D E R tender मैं सर्च करूंगा और इसमें नीचे आ जाता है W C L tender portal. ये मैं यहाँ पे इसमें क्लिक कर रहा हूँ, देख सकते हैं आप, ये देखिए ये आ गया। इसके नीचे ये लिखा आ जाता है आपका, देखिए यहाँ पे कोल इंडिया Tender, इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें खुल जाएगी। मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया है, देखिए अब ये पूरा खुल चुका है। मैंने इसको बड़ा कर दिया स्क्रीन दिखाने के लिए आपके लिए, सारा कुछ क्लियर है। अब देखो सबसे पहले क्या करना है हमें, जो मैंने सर्च करके बताया कोल इंडिया डब्ल्यू सी एल या कोल इंडिया लिमिटेड, अगर ई Tender सर्च करेंगे तो ये पोर्टल खुल जाता है हमारा। Coal India limited e tender portal खुल चुका है। इसके अंदर अब हमें ये जो Tender देखे हैं किस तरीके से देखे जाते हैं इसके बारे में हम थोड़ा सा बात करेंगे। देखिए दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, Tender बाय लोकेशन होता है, उसमें आप अगर चाहना चाहे तो वहां पे जा सकते हैं। उसमें देख करके अपने जो लोकेशन का एरिया जो नज़दीक है उसमें आराम से आप ये सर्च कर सकते हैं, अगर आपके नज़दीक में ये कंपनी है तो। अगर आपके यहाँ पे ये कंपनी नहीं है तो आपको क्या दूसरा एक पूरे Tender देखने होते हैं, वो होता है Tender बाय ऑर्गेनाइजेशन। आप इसमें क्लिक कर सकते हैं। मैं इसमें क्लिक कर रहा हूँ, ये देखिए ये कर दिया। इसके अंदर देखिए दोस्तों सारी चीज़ें आपको यहाँ पे ये आ जाती है। Bharat cooking coal India, central coal fields limited, ये सारी ये कंपनियां हैं इसके अंदर देखते हैं। मैं इसको एक को दिखा देता हूं आपको, सेंट्रल कोल फील्ड लिमिटेड के बारे में दो सौ चौरानवे Tender है और ऊपर एक सौ पंद्रह है। अब मैं इसमें ये खोल के दिखा दे रहा हूँ, ये मैंने खोल दिया है। अब देखिए दोस्तों ये पहला Tender ही है। यहाँ पे अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस को पाँच बजे ये Tender पब्लिश किया गया है, जो मैं अभी जस्ट बना रहा हूँ आपको। ये देखिए अभी जो वीडियो मैं ये बना रहा हूँ, मैं ताज़ा जो भी कोई चीज़ें करता हूँ मैं डायरेक्ट ही शो करता हूँ, मतलब मैं स्क्रिप्ट नहीं लिखता किसी प्रकार की। तो मैंने ये अभी का दिखा रहा हूँ आपको। और छह जनवरी को इसकी क्लोजिंग डेट है, ऊपर लिखा होता है ये, ओपनिंग डेट इसकी आठ जनवरी है। दोस्तों इसके अंदर है electrical part rewiring and providing insulation to the branch office of U C W C सायल डी प्रोजेक्ट ये है। अब इसको हम क्या करना होता है, यहाँ पे क्लिक करना होता है। ये इलेक्ट्रिकल पार्ट्स जो होते हैं, रिवायरिंग होगी उसका वो है ये Tender. इसको आप समझ सकते हैं इलेक्ट्रिकल वालों की, मैं वो बता रहा हूँ Tender खोल के। ये मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक क्लिक कर दिया तो ये सारी चीज़ डिटेल्स आ चुकी है। आपको अगर ये Tender पढ़ना है ऐसा तरीके से तो कर सकते हैं। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मैं हर Tender में बताता हूँ, ये Tender रेफरेंस नंबर जो होता है ये आपको जब कोई Tender भरते हैं तो ये लिख के रखना होता है। दूसरा Tender आईडी ये आपके पास होनी चाहिए अगर आप कोई Tender भरते हैं तो, क्योंकि ये लिख लेंगे तो आपको बाद में वो Tender ढूंढने में आसानी रहेगी। उसके बाद में ये सारी चीज़ें इसमें लिखा होता है जो आप इसको खुद ही पढ़ सकते हैं। Tender बाई ये ओपन Tender है, वर्क है, यस ऑनलाइन सारी चीज़ डिटेल्स दी हुई होती है। इसके अंदर बैंक नेम हो गया, कवर्ड, ये सारा जो भी डॉक्यूमेंटेशन प्रक्रिया है। अब दोस्तों इसके अंदर ना अदर इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो लिखे होते हैं, इसके अंदर जो पैन, जीएसटी, लीगल डॉक्यूमेंट जो भी आपकी कंपनी रजिस्टर्ड होती है उसके पूरा डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। उसके बाद में अब आ जाता है ईएमडी का पॉइंट। इसके अंदर दोस्तों ईएमडी उन्नीस सौ रुपये की है आपकी। EMD through BG ST and EMD expansion allowed, bank guarantee वगैरह के थ्रू ये उस तरीके से आप इसमें जमा करा दें। ईएमडी परसेंटेज नहीं है, फिक्स कर रखा है, तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके बाद में आप देखिए दोस्तों इसमें टाइटल लिखा है इलेक्ट्रिकल पार्ट रिवायरिंग, जो मैंने ऊपर बताया था वही सारी चीज़ें इसके अंदर लिखी हुई है। इसमें ये कर सक, ये काम जो करेंगे ये है। इसके बाद में अब आ जाइए Tender वैल्यू। दोस्तों Tender वैल्यू है एक लाख पैंतालीस हज़ार छः सौ सत्तासी रुपये का Tender वैल्यू है ये। ये जो टोटल Tender है एक लाख पैंतालीस हज़ार छः सौ सत्तासी रुपये का है। दोस्तों इसके अंदर product category electrical and maintenance work है। इसके अंदर जो इलेक्ट्रिकल का काम करते हैं वो Tender को भर सकते हैं। सब कैटेगरी नहीं है और बिड वैलिडिटी 120 दिन है, पीरियड ऑफ वर्क डेज 10 दिन है। दोस्तों ये टोटल ही काम आपका 10 दिन का टाइम है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। 10 दिन के अंदर अंदर ये काम आपको करना होगा, क्योंकि ये पूरी आपको समझ लेनी चाहिए सारी चीजें। अब आ जाइए इसके अंदर, देखिए ये दोस्तों ये इसका पब्लिश डेट है 28 तारीख, 28 दिसंबर 2023 5 पीएम। उसके बाद में document download sale and start date, इसकी 29 तारीख को ये 9 बजे सुबह में तब जाके इसके डॉक्यूमेंट्स जो होंगे उनको आप डाउनलोड कर सकते हैं। अभी इसका कोई भी डाउनलोड डॉक्यूमेंट्स नहीं होगा, क्योंकि 28 तारीख को तो ये आज ही इन्होंने पब्लिश किया है और ये डाउनलोड इसमें जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो कल होंगे 29 तारीख को, यानी कि। और ये स्टार्ट डेट इसकी क्लैरिफिकेशन स्टार्ट डेट भी उनतीस तारीख नौ बजे के बाद जब डाउनलोड करोगे उसके बाद भरना चालू कर सकते हो। बिड सबमिशन स्टार्ट डेट भी उनतीस तारीख के नौ बजे के बाद ही होगी। बिड ओपनिंग डेट आपकी होगी आठ जनवरी को दस बजे के बाद में आपको आठ जनवरी को ये Tender खुलेगा। सेल एंड डेट है ये, मतलब छह तारीख को शाम को पाँच बजे तक आप इसको मतलब डाउनलोड कर सकते हो और Tender भर सकते हो।
ये ध्यान रखिएगा। इसमें दो जनवरी लिखी हुई है, दो जनवरी पाँच P M clarification end date दो जनवरी लास्ट है और बिड सबमिशन एंड डेट छः जनवरी, यानी कि छः जनवरी के बाद में ये Tender नहीं भरा जाएगा, ध्यान रखिएगा। अब आते हैं इसके अंदर नीचे, ये Tender नोटिस है, क्योंकि इसका भी कुछ हम कर नहीं सकते, क्योंकि अभी इन्होंने उनतीस तारीख है तो उनतीस तारीख को ही ये डॉक्यूमेंट डाउनलोड किए जाएंगे। आप यहाँ से इनको डाउनलोड कर सकते हैं। और जानकारी के लिए आप मेरे को व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं और वीडियोज की लिस्ट में आपको भेज दूंगा व्हाट्सएप में। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप एक लाइक करिएगा। Thank you दोस्तों।